आज से पाँच दिन पहले जब मार्केट में हमने यहाँ करेक्शन देखा था, बजट से जस्ट पहले, बजट को लेके काफ़ी असमंजस था सभी लोगों के माइंड में, चाहे वो एफआईआई हो या डीआईआई हो या कोई भी दिग्गज इन्वेस्टर हो। उस टाइम हमने देखा था बजट से जस्ट पहले दो या तीन ट्रेडिंग सेशन में ही निफ्टी ने लगभग अपना थाउजेंड पॉइंट लूज कर दिया था, थाउजेंड पॉइंट्स का करेक्शन आया था। उस अगर देखते हैं हम तो फाइव ट्रेडिंग डेज भी नहीं हुए हैं अभी, और फाइव ट्रेडिंग डेज में आप देख सकते हैं 190 का यहाँ पे लेवल चल रहा था जब हमने इसमें परचेजिंग करी थी। आप मेरी पुरानी वीडियो पे जाके देख सकते हैं 190 के लेवल से आज इसने हाई बनाया है 226 का, और ये केवल फाइव ट्रेडिंग डेज के अंदर की बात है, यानी पाँच ट्रेडिंग डेज के अंदर, फाइव वर्किंग डे के अंदर आपको लगभग 17 से 18% का मुनाफा हुआ है। हालांकि मेरी इसमें अभी प्रॉफिट बुकिंग नहीं हुई है। आज मैंने इसको 229 कुछ के लिए लगाया था सेल करने के लिए, लेकिन ये 226 से वापस नीचे आ गया 222 के लेवल पे। इससे पहले भी अगर हम बात करते हैं तीन महीने के अंदर, तो हमने इसमें दो बार प्रॉफिट बुकिंग करी है। आपको अगर याद हो तो हमने 241 पे भी प्रॉफिट बुकिंग करी थी इस लेवल पे। ये आई थिंक एक डेढ़ महीने पुरानी बात है, आप चाहे तो मेरी पुरानी वीडियोज़ में जाके देख सकते हैं। और वो हमारा परचेजिंग प्राइस था आई थिंक यहाँ कहीं था 183, 184 के आसपास। तो हमारा काम है शेयर को नीचे से पकड़ के ऊपर सेल करना, और जैसे ही ऊपर से वापस गिरे तो नीचे पकड़ के वापस ऊपर ये जा रहा है 230 के लेवल के आसपास से हम इसमें बेचेंगे, सेल करेंगे। 230 के लेवल पे बेचेंगे। और ये 246, 47 पहले भी जा चुका है जब इसने यहाँ पे 241 के आसपास क्लोजिंग दी थी, तो उस टाइम 247 का हाई मारा था। तो मैं दूसरा लोड जो इसका बेचूंगा, यानी कुछ शेयर है, मान लो 50 शेयर है मेरे पास, तो 20-25 शेयर मैं बेच दूंगा इस 230 के लेवल पे, और बाकी शेयर मैं 250 के आसपास बेचूंगा। मैं आपको बताता हूँ, मैं बेचता भी थोड़ा-थोड़ा करके हूँ और मैं खरीदता भी थोड़ा-थोड़ा करके हूँ। इंडिया बुल्स में मैंने पोजीशन क्यों बनाई थी, मैंने आपको पहले भी बताया था, क्योंकि यहाँ से खोने के लिए बहुत कम है हमारे पास। जब अगर हम 180, 190 के लेवल की बात करते हैं, आप देख सकते हैं ईपीएस यहाँ पे बत्तीस रुपये का है, यानी ये लगभग आपको हर सौ रुपये पे चौदह से पंद्रह रुपये कमा के दे रहा है। पी रेशियो की बात करें तो केवल सेवन का पी है, इंडस्ट्री का पी आप देख सकते हैं ट्वेंटी टू का है। डिविडेंड यील्ड तो आपने शायद ही किसी कंपनी का देखा होगा, वो भी प्राइवेट कंपनी का। प्राइवेट कंपनी मेरे को ध्यान नहीं आता है कोई कंपनी जो फोर्टीन परसेंट का डिविडेंड दे रही हो या उनका अभी के एवरेज आ रहा हो। प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करते हैं तो अपने price to book value, book value से भी काफ़ी अभी डाउन है शेयर। थ्री थर्टी एट का इसका प्राइस टू बुक वैल्यू है। अगर हम कंसोलिडेट या स्टैंड अलोन की बात करते हैं तो कंसोलिडेटेड आप देख सकते हैं थ्री फिफ्टी है, स्टैंड अलोन थ्री थर्टी एट है, और शेयर प्राइस अभी हमें केवल टू ट्वेंटी टू का है। तो यहाँ से खोने के लिए बहुत कुछ है। हालांकि अब तो ये बढ़ चुका है नीचे से पंद्रह बीस परसेंट, लेकिन जैसे जैसे इसमें करेक्शन आती है तो थोड़े थोड़े आप ले सकते हो। ये ऐसा कन्विक्शन वाला शेयर नहीं है कि आपने इसको लिया और भूल गए अगले एक दो तीन साल के लिए, पता चला ये टू ट्वेंटी से वन ट्वेंटी हो जाए, कोई बड़ी बात नहीं है। इसमें अगर एक भी नेगेटिव न्यूज़ आती है तो वैसे ही प्रमोटर को लेके कुछ ना कुछ यहाँ पे बना रहता है नेगेटिव न्यूज़, इसलिए मैं इसमें केवल स्विंग के लिए रखता हूँ। अगर मार्केट के दिग्गज की बात करी जाए तो हम H D F C bank, Kotak या एस बी आई को अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं। अगर हम यहाँ पे मार्केट लीडर की बात करते हैं, मैंने आपको इससे पहले वीडियो में बताया था कि मार्केट लीडर हमारे पोर्टफोलियो में होना ही होना चाहिए हर एक सेक्टर के। एफएमसीजी में जैसे मैंने बताया था पिछली वीडियो में एचयूएल होना चाहिए हमारे पास, ब्रिटानिया होना चाहिए, आईटीसी होना चाहिए। बैंकिंग में मैंने आपको भी बताया एचडीएफसी होना चाहिए, कोटक होना चाहिए, एसबीआई होना चाहिए। इसके साथ चाहो तो आपके ये पोर्टफोलियो पे डिपेंड करता है, आप नीचे के दो तीन मिड कैप या स्मॉल कैप भी ले सकते हैं, जैसे सिटी यूनियन हो गया, आईडीएफसी हो गया, येस बैंक हो गया। It totally depends on your risk appetite and your analysis कि आप किससे डिस्कस करके क्या अपना व्यू बना रहे हैं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस करके आप कोई व्यू बनाइए अपना। मैं आपको हमेशा बताता हूं कि मैं किसी शेयर में क्या कर रहा हूं या नहीं कर रहा हूं। वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ में चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक बेल आइकन प्रेस नहीं किया है तो जब भी मैं नया वीडियो लाता हूँ, अगर आप बेल आइकन प्रेस नहीं करेंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर आपका भी कोई डाउट हो किसी शेयर पे, आपको मेरा व्यू जानना हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों को नमस्कार।